यू तो जितेंद्र ने एक से बढ़कर एक सूपर हिट फिल्में दी मगर वे अफेर्ज और रोमैंस को लेकर भी खूब सूर्कियों में रहे मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में सत्तर का दशक गोल्डन एरा माना जाता है इसकी सबसे बड़े वज़े ये है कि इस एरा में एक से बढ़कर एक कलाकार हुए जिनोंने दर्शकों का मनोरंजन किया और अपना एक मुकाम बनाया जितेंद्र जिस एरा में आए उसमें डांसिंग को ज़्यादा तवज्यों नहीं दी जाती थी ऐसे में उनकी डांसिंग स्किल्स खूब पसंद की गई और जितेंद्र बन गए बॉलिवोड के जंपिंग जैक यूँ तो अक्टर ने एक से बढ़कर एक सूपर हिट फिल्में दी मगर वो अफेर्स और रोमैंस को लेकर भी खूब सुर्खियों में रहे जितेंद्र का असली नाम रवी कपूर है और उनका जन्व 7 एप्रिल 1942 को पंजाब के अमरितसर में हुआ था अक्टर ने अपनी पढ़ाई जिस स्कूल से की थी वहीं से बॉलिवूड के पहले सूपरस्टार राजेश खन्ना ने भी पढ़ाई की थी यहां तक की दोनों दोस्त भी थे परसनल लाइफ की ओर रुख करें तो उन्होंने साल 1974 में शोबा कपूर से शादी की थी इस शादी से उन्हें दो बच्चे हुए एक्टा कपूर और तुशार कपूर बतादे कि जितेंदर की स्टाइल पर लड़कियां मरती थी और पॉलिवूड के कई अभी नेत्रियों के साथ उनके रुमैंस की चर्चा रही इसमें तीन नाम प्रमुख हैं ये हैं हेमा मालिनी, श्री देवी और जयाप्रदा मगर इनके साथ रुमैंस के दोरान इसका सीधा असर जितेंदर की परसनल लाइफ पर पड़ा पतनी शोबा के साथ रिष्टे में उतार चड़ाव देखने को मिला हेमा मालिनी बॉलिवुड इंडस्ट्री की सबसे खुबसूरत अक्रिस मानी जाती हैं हेमा मालिनी के प्यार में संजीव कुमार और जितेंदर थे साथ ही धर्मेंदर भी हेमा को पसंद करते थे एक समय तो ऐसा था जब जितेंदर संग हेमा का प्यार ऐसा परवान चड़ा था कि दोनों शादी करने वाले थे मगर बीच में धर्मेंद्र की एंट्री हुई और उनोंने बाद में जा कर हेमा से शादी कर ली हेमा भी धर्मेंद्र को पसंद करती थी जितेंद्र की करियर में एक ऐसा समय था जब वे साउथ की फिलमें करने लगे थे इस दोरान उनकी मुलाकात श्री देवी से हुई श्री देवी को मुंबै लाने का श्रय भी जितेंद्र को ही जाता है कुछी समय में ऐसी रिपोर्ट आने लगी थी कि दोनों के बीच अफेर चल रहा है मगर जिस समय ये अफवा उड़नी शुड़ी हुई उस समय जितेंद्र शादी शुदा थे जब पर्सनल लाइफ पर इसका प्रभाव पढ़ने लगा तब जितेंद्र ने श्री देवी संग प्यार को भुलाने की कोशिश की और अफवाओं को दूर किया साउथ की एक और ही बेहत खुबसूरत अक्ट्रिस थी जया प्रदा श्री देवी के बाद जितेंद्र के जीवन में आई जया प्रदा यहां भी कहानी श्री देवी से कुछ अलग नहीं थी बलकि दोनों के बीच की नस्दी किया उससे भी ज्यादा बढ़ रही थी कई अफ़ाय तो ऐसी भी आई की जया प्रदा तो जितेंद्र की दिवानी है मगर जितेंद्र की तरफ से ऐसे एमोशन्स नहीं है बतादे की साल 1983 में एक फिल्म रिलीज हुई थी फिल्म का नाम था मवाली इस फिल्म में जितेंद्र के साथ उनकी दोनों प्रेमिकाएं थी जया प्रदा और श्री देवी इस बीच श्री देवी और जया प्रदा के बीच जगडे की खबरे भी सामने आई थी इसने इस बात को तूल दे दिया था कि दोनों ही अभिनेत्रियों के मन में जितेंद्र के लिए कहीं न कहीं प्रेम के भाव जरूर है हाला कि समय के साथ ये प्रेम का भाव धूमिल पड़ गया